हेलो बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग वसंत भाग तीन का पाठ तेरह, जहाँ पहिया है के शेषांश की पुनरावृत्ति करेंगे। तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि लेखक जब पुडुकोट्टई गए, तमिलनाडु का एक छोटा सा गांव है पुडुकोट्टई, जब वहाँ पे उन्होंने महिलाओं को साइकिल चलाते हुए देखा और साइकिल को आंदोलन के रूप में प्रयोग करते हुए देखा तो उन्हें बड़ा ही आश्चर्य हुआ। वो उसी अनुभव को इस पाठ में साझ हम लोगों के साथ वो साझा करते हैं और वहाँ प्राप्त किए गए अनुभवों और जो अलग अलग महिलाओं से मिले उनके विचारों से वे अवगत हुए और उन्हीं विचारों से वे हमें भी अवगत कराना चाह जा चाहते हैं। अब यहाँ पे हम लोगों ने तब पढ़ा कि ये महिलाएँ जो है कहती हैं कि साइकिल चलाना चलाने में उनको एक स्वाधीनता, स्वतंत्रता और गतिशीलता का अनुभव होता है और एक उनको आत्मिक खुशी मिलती है साइकिल चलाने से। वे कह रही हैं, वे कह रहे हैं कि वहाँ की बहुत ही पिछड़े, वहाँ का बहुत ही पिछड़ा इलाका माना जाता है पुडुकोट्टई और वहाँ उस, उसके, उस गांव में कुछ रूढ़िवादी पृष्ठभूमि से आए, के परिवार से आई हुई एक महिला, एक लड़की जिसका नाम था जमीला बीबी, उसने साइकिल के विषय में अपने विचार लेखक के सामने व्यक्त किए और उसने लेखक से कहा कि ये उनका अधिकार है और वे इस अधिकार को अपने हाथ से जाने नहीं देंगी, बल्कि वे साइकिल को चलाना नहीं छोड़ेंगी चाहे कितनी भी उनके सामने परेशानियां आएँ। और ये भी बताती कि जब उन्होंने साइकिल चलाना शुरू किया तो लोगों ने उनके ख़िलाफ़ फब्तियाँ कसी और बहुत ही मतलब एक तरह से उन्हें इस तरह का परेशान किया गया जिससे कि वे साइकिल चलाना छोड़ दें, परंतु उन्होंने हार नहीं मानी और उन्होंने अंत में सफलता हासिल की। दूसरी महिला जो कि फ़ातिमा जिनका नाम है, वे एक माध्यमिक स्कूल की अध्यापिका हैं। उनसे ये मिले लेखक, तो उन उन्होंने बताया कि इनके पास उतने पैसे नहीं हैं कि ये किराया मतलब एक साइकिल ख़रीद सके, तो वे किराए पे साइकिल लेकर के उस साइकिल का उसको आधे घंटे किराए पे लेती हैं और फिर चलाती हैं, जिससे इन्हें एक अ, मतलब शांति, एक सुकून जैसा प्रतीत होता है, उनको बहुत ही मतलब आनंद मिलता है। तो वे कहती हैं कि मैं इसको कभी भी नहीं छोड़ूँगी, क्योंकि इससे हमें किसी के ऊपर निर्भर, इसको चलाने से हमें किसी के ऊपर निर्भर नहीं होना पड़ता है। उसके बाद उन्होंने इन दोनों की दो, दोनों ही जो जमीला और जमीला बीबी और ये फातिमा नाम की जो लड़कियाँ हैं, उनकी ही एक मित्र अवकन्नी जिसका नाम है, उससे वे मिले। वह सारी लड़कियों को उस, उस वहाँ के गाँव की सारी आसपास की लड़कियों को और युवतियों को वह साइकिल सिखाती है, उसका जो है उन्हें साइकिल सिखाने का कार्य करती है। यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया था, अब आगे का अंश पढ़ेंगे। इस ज़िले में साइकिल की धूम मची हुई है। इसके, इसकी प्रशंसकों में हैं महिला खेतिहर मजदूर, पत्थर खदानों में मजबूरी, मजदूरी करने वाली औरतें और गाँवों में काम करने वाली नर्सें। कह रहे हैं कि इस ज़िले में साइकिल की धूम मची है, यानी कि यहाँ जो पुडुकोट्टई ज़िला है वह जो है वहाँ साइकिल चलाने वालों की धूम मची हुई है, मतलब साइकिल चलाना, चलाने में उनकी विशेष रुचि है। और ये ये बता रही हैं कि ये यहाँ इन जो साइकिल के प्रशंसक हैं, साइकिल चलाने वालों के प्रशंसक, साइकिल चलाने चलाना सीखना इनके जो प्रशंसक हैं, उसमें महिला खेतिहर मजदूर हैं जो खेतों में काम करती हैं, मजदूर मजदूरी करती हैं, इसके साथ साथ पत्थर के खदानों में काम करती हैं। ऐसी महिलाएँ मजदूरी करने वाली जो अन्य औरतें, इसके अलावा गाँव में जो काम करने वाली नर्सें हैं, इन सभी नर्सों और सारी महिलाओं महिलाओं का जो समूह है, ये सभी साइकिल के चलाने के प्रशंसक हैं। बालबाड़ी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, बेशकीमती पत्थरों को तराशने में लगी औरतें और स्कूल की अध्यापिकाएँ भी साइकिल का जमकर इस्तेमाल करती हैं। कह रहे हैं कि जो बालबाड़ी में काम करती हैं ये महिलाएँ और जो आंगनबाड़ी में काम करती हैं वो महिलाएँ तथा ग्राम सेविका का जो कार्य करती हैं ये महिल, वो महिलाएँ, ये सारी जो हैं साइकिल चलाने को अच्छा समझती हैं या उनको, उनका वे इस्तेमाल करती हैं। ग्राम सेविकाएँ और और दोपहर का भोजन पहुँचाने वाली औरतें भी पीछे नहीं हैं। इस कार्य में ग्राम सेविकाएँ और जो दोपहर में लोगों के घर खाना पहुंचाती हैं, उन सभी में का भी योगदान है, वे भी इसमें इस कार्य में पीछे नहीं हैं।
सबसे बड़ी संख्या उन लोगों की है जो अभी नव साक्षर से सबसे बड़ी संख्या उन लोगों की है जो अभी नव साक्षर हुई हैं। यहाँ पे नव साक्षर का अर्थ क्या हुआ? जो नया नया सीख, माने नई नई जो शिक्षा जिन्होंने हासिल हासिल की है, नव साक्षर। नव साक्षर इसका अर्थ है अभी आ, मतलब जिसने नया नया कुछ सीखना शुरू किया है, नव मने नई शिक्षा। कुछ ऐसी महिलाएँ हैं जो कि अभी अभी शिक्षा प्राप्त की, नौ से नए सीखने वाले, नए सीखने वाले आ, कोई भी नई चीज़ सीखने वाले को नव साक्षर कहते हैं। तो नई शिक्षा प्राप्त कर की है ऐसी, ऐसे लोगों में नई नई साइकिल चलाने वाली महिला से मैंने बातचीत की। लेखक ने कुछ नई नई साइकिल चलाने वाली महिलाओं से बात की तो उनसे साइकिल चलाने और उनकी व्यक्तिगत आज़ादी के बीच एक सीधा संबंध बताया। इन महिलाओं का विचार था कि साइकिल चलाना और व्यक्तिगत आज़ादी दोनों का एक सीधा संबंध है, यानी कि दोनों में एक दोनों एक कड़ी से जुड़े हुए हैं। मैंने साइकिल चलाने से उनके जीवन में एक आज़ादी का भाव आता है, एक आज़ादी का अनुभव वे जीवन में करती हैं। साइकिल आंदोलन की एक अगुआ का कहना है, मुख्य बात यह है कि इस आंदोलन में महिलाओं को बहुत आत्म, इस आंदोलन ने महिलाओं को बहुत आत्मविश्वास प्रदान किया। अगुआ अगुआ का अर्थ है आगे चलने वाली या नेतृत्व करने वाली। अगुआ अगुआ का अर्थ है नेतृत्व करने वाली। अगुआ का अर्थ है नेतृत्व करने वाली, यानी कि जो नेतृत्व करने वाली महिला है इन साइकिल सिखाने का, का के कार्य में, उनका कहना है कि इस साइकिल ने लोगों को, महिलाओं को बड़ा ही आत्मविश्वास प्रदान किया है। साइकिल चलाने से लोगों माने महिलाओं के अंदर एक अद्भुत आत्मविश्वास आया है। महत्वपूर्ण यह है कि इसने पुरुषों पर अपनी निर्भरता कम कर दी है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इससे क्या हुआ है कि लोगों के लोगों का जो पुरुषों पे निर्भर होना था, मतलब महिलाएँ जो पुरुषों पर निर्भर थी कि यदि उनको कहीं जाना है, कोई कार्य करना है या तो कोई सामान खरीदना है या बेचने जाना है तो वे घर के पुरुषों पर निर्भर रहती थी, जैसे कि वो पिता पर, पति पर या बेटे या भाई किसी के साथ उनको जाना होता था, ये अब नहीं करना पड़ता है। तो यही यहाँ पे ये बता रहे हैं कि पुरुषों पर उनकी जो निर्भरता थी वह अब कम हो गई है, क्योंकि जब से उन्होंने साइकिल चलाना सीखा है। अब हम प्रायः देखते हैं कि कोई कोई औरत अपनी साइकिल पर चार किलोमीटर तक की दूरी आसानी से तय कर पानी लाने जाती है। लेखक बता रहे हैं कि वे, उन्होंने कई औरतों को देखा है कि जो चार किलोमीटर की दूरी तय करके साइकिल चलाने जा, साइकिल चला के चार किलोमीटर की दूरी तय करती हैं और अपने घर के लिए पानी उसी पे ढो के ले आती हैं। यानी पानी पानी लाना घर का काम है तो बाहर के काम के साथ साथ वे घर का काम भी इससे कर सकती हैं। ये इनको सुविधा हुई है साइकिल चलाने से। माने साइकिल चलाने से उनको केवल स्वतंत्रता ही नहीं मिली, बल्कि उनके घर और बाहर के कार्यों में उनको बहुत इससे सहायता मिली है। कभी कभी साथ में उनके बच्चे भी होते हैं। यहाँ लेखिका ये, लेखक ये कह रहे हैं कि कभी कभी हम देखते हैं कि उनके साथ में बच्चे भी होते हैं, यानी वो बच्चों को भी साथ में लेके जाती हैं, जिससे कि उनका घर का भी काम चलता है और बाहर का भी वे काम कर लेती हैं। घर में बच्चों को संभालने का कार्य भी ये आराम से साइकिल के माध्यम से कर सकती हैं। लेकिन यकीन मानिए, यहाँ तक कि साइकिल से दूसरे स्थानों में सामान ढोने की व्यवस्था भी खुद ही की जा सकती है। अब ये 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 बता रहे हैं कि जो साइकिल से, साइकिल है उसके, उससे कुछ सामान ढो करके वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक आराम से ले जा सकती हैं। मतलब साइकिल से उन्हें ये भी फ़ायदा है कि वे सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकती हैं। लेकिन यकीन मानिए, जब इन्होंने साइकिल चलाना शुरू किया तो इन पर लोगों ने जमकर प्रहार किया, जिसे इन्हें झेलना पड़ा। तो यहाँ लेखक कह रहे हैं कि लेखक से जो महिला अपने भावों को, अपने अनुभवों को बांट रही है, वो ही बता रही है कि जब उसने साइकिल, उन लोगों ने उस गाँव की महिलाओं ने साइकिल चलाना शुरू किया तो लोगों ने जमकर उन पर प्रहार किया, यानी व्यंग बाण छोड़े, फब्तियाँ कसी, बहुत तरह से उन्होंने ऐसी ऐसी बातें कही जो कि सहन करना मुश्किल हो सकता था, परंतु उन सारी टिप्पणियों को, उन गंदी टिप्पणियों को वो छोड़ती गई, उस पर ध्यान नहीं देती थी और जिसके कारण आज वे इस मुकाम तक पहुँच गई हैं कि सामाजिक, उस साइकिल चलाने को यहाँ पे सामाजिक स्वीकृति मिल गई है। माने समाज के द्वार, द्वारा स्वीकृत कर लिया गया है। स्वीकृत करना माने स्वीकार किया जाना। स्वीकृति का अर्थ है, स्वीकृति का अर्थ है स्वीकार किया जाना, स्वीकार किया जाना मतलब समाज ने उनको साइकिल चलाते हुए देखने से कोई भी अब विरोध करना बंद कर दिया है, किसी भी तरह का वे विरोध नहीं करते हैं, यानी कि अब उन्हें सामाजिक स्वीकृति मिल गई है, समाज ने उसे स्वीकार कर लिया है कि महिलाएँ भी साइकिल चला सकती हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं कि महिला, इसलिए महिलाओं ने इसे अपना लिया और जब सामाजिक स्वीकृति मिल गई तो महिलाओं ने इस, इसको पूरी तरह से अपना लिया। साइकिल प्रशिक्षण शिविर देखना एक साधारण अनुभव है। कि किला कुरुची गाँव में सभी साइकिल सीखने वाली महिलाएँ रविवार को इकट्ठी हुई थी। यहाँ पे कवि लेखक कह रहे हैं कि साइकिल प्रशिक्षण शिविर देखना एक असाधारण अनुभव है। मतलब वहाँ पे साइकिल सिखाने के लिए शिविर लगाया जाता है। हर शन, हर रविवार रविवार को साइकिल सिखाने के लिए शिविर लगता है और महिलाएँ ही, युवतियाँ ही लोगों को साइकिल सिखाती हैं। तो लेखक कह रहे हैं कि उनके लिए एक ये असाधारण अनुभव है, मतलब कि पहले उन्होंने कभी इस तरह का अनुभव प्राप्त नहीं किया था कि कहीं साइकिल चलाने का शिविर, साइकिल चलाना सिखाने का शिविर लगे। यानी कि शिविर तो लगता ही रहता है, परंतु इस तरह साइकिल चलाना सिखाना इसका शिविर कभी उन्होंने पहले देखा नहीं था। इसीलिए ये कहते हैं कि ये प्रशिक्षण शिविर देखना एक असाधारण अनुभव है। असाधारण मतलब कि साधारणतः हम जो है साइकिल चलाने का शिविर नहीं देखते हैं, नहीं दिखाई पड़ता है हमें, बल्कि यह एक विशेष रूप से यहाँ चलाया जाता है। किला कुरुची गाँव में सभी साइकिल सीखने वाली महिलाएँ रविवार को इकट्ठी होती हैं और यहाँ पे जो किला कुरुची नामक का नामक गाँव है, वहाँ पे जितनी भी साइकिल चलाने वाली महिलाएँ हैं वे रविवार को इकट्ठी होती हैं, यानी साइकिल चलाना सीखने के लिए वे रविवार को वहाँ पे जाती हैं।
साइकिल चलाने के आंदोलन के समर्थन में ऐसे आवेग देखकर कोई भी हैरान हुए बिना नहीं रह सकता। आवेग का मतलब होता है कि मन के अंदर का जो, मन के अंदर उठा हुआ तीव्र भाव। तो ये कह रही हैं कि, कह रहे हैं लेखक कि साइकिल चलाने के प्रति लोगों के मन में एक जो तीव्र रुचि है, एक तीव्र मतलब एक इच्छा है, तीव्र इच्छा है, उसको आवेग यहाँ पे कह रहे हैं कि साइकिल चलाना, साइकिल प्रशिक्षण, साइकिल चलाने के आंदोलन के समर्थन के प्रति ऐसा आवेग देखकर उन कोई भी हैरान हो सकता है। उन्हें कोई भी व्यक्ति इस बात से हैरान हो सकता है कि किस तरह से यहाँ की महिलाएँ साइकिल प्रशिक्षण शिविर का साइकिल आंदोलन का समर्थन करती हैं। मतलब साइकिल साइकिल को चलाने को उन्होंने एक आंदोलन के रूप में लिया, जबकि आंदोलन कई प्रकार के होते हैं, पर साइकिल चलाना सीखना जो एक आंदोलन के रूप में यहाँ पे प्रयुक्त हुआ, जो कि लेखक के लिए एक आ, मतलब अनोखी चीज़ है, जो कि उन्होंने कभी भी जिसका अनुभव नहीं किया था। इसीलिए ऐसा कर रहे हैं कि ये आन, यह आंदोलन जो है एक तरह से आ, लोगों के मन में उत्साह जगाता है और साइकिल चलाने के आंदोलन के समर्थन में ऐसे आवेग देखकर कोई भी हैरान रह सकता है। मतलब महिलाओं के मन में जो <clears throat> cycle चलाने के प्रति तीव्र इच्छा है, उस इच्छा को देख करके कोई भी हैरान हो सकता है। हैरान का अर्थ क्या है? आश्चर्यचकित हो जाना। हैरान का अर्थ है आश्चर्यचकित हो जाना। हैरान का अर्थ है आश्चर्यचकित होना, आश्चर्यचकित होना, ठीक है। तो कह रहे हैं कि साइकिल चलाने के प्रति इतनी तीव्र इच्छा शायद ही कहीं देखने को मिले। मतलब इसको देख करके कोई भी हैरान हो सकता, कोई भी आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सकता। उन्हें इसे सीखना है। साइकिल ने उन्हें पुरुषों द्वारा थोपे गए दायरे के अंदर रोज़मर्रा के घिसी पिटी चर्चा से बाहर निकलने का रास्ता दिखाया। महिलाओं ने कहा कि महिलाओं का अनुभव था कि वे साइकिल सीखना चाहती हैं, वे साइकिल अवश्य सीखेंगी, क्योंकि इस साइकिल ने क्या किया, उनके जीवन में बहुत ही बड़ा परिवर्तन ला दिया कि पुरुषों ने उन्हें रोज़मर्रा के दायरे, मतलब पुरुषों ने एक निश्चित दायरे में उन्हें बांध कर रखा था। दायरा यानी कि सीमा, ठीक है, दायरा यानी सीमा।
दायरा का अर्थ है सीमा, मतलब एक निश्चित सीमा में पुरुषों ने उन्हें बाँध बाँध कर रखा था। उस सीमा से जो उनकी जो रोज़ रोज़मर्रा रोज़मर्रा यानी कि प्रतिदिन, रोज़मर्रा का अर्थ है प्रतिदिन, रोज़मर्रा का अर्थ है प्रतिदिन, कि प्रतिदिन की उनकी जो ज़िंदगी थी उस दिन, उस ज़िंदगी में वो ज़िंदगी कैसी थी, एक घिसी पिटी ज़िंदगी थी, यानी कि उसमें एक एक ही तरह की के काम करने पड़ते थे। सवेरे से उठकर उनकी जो ज़िंदगी थी वो एक ही काम, मतलब घर का काम करना, झाड़ू, खाना, ये सब जो उनकी ज़िंदगी थी इसी दायरे में बंधी हुई थी, जिसको कि पुरुषों ने उन्हें जिसमें कि बाँध रखा था एक सीमित दायरे में, उस से बाहर निकलने का रास्ता इस साइकिल ने उन्हें दिखाया। यानी साइकिल ने उनके जीवन में एक आमूल चूल परिवर्तन लाकर खड़ा कर दिया। ये नौ साइकिल चालक गाने भी गाती हैं। अब यहाँ पे नौ साइकिल चालक कहा गया है किसे, जो नए कम उम्र की युवतियाँ हैं, इन्हें नौ साइकिल चालक कहा गया है। ये गाने भी गाती हैं, यानी कि ये साइकिल चलाने का जो प्रदर्शन करती हैं लोगों को प्रभावित करने के लिए, लोगों को आकर्षित करने के लिए, उस प्रदर्शन में ये गाने भी गाती हैं। गाने भी गाती हैं। उन गानों में साइकिल चलाने को प्रोत्साहन दिया गया है और गानों के जो बोल हैं उन गानों के बोलों में साइकिल चलाने को प्रोत्साहन दिया गया है। प्रोत्साहन माने उत्साह, उनको बढ़, उसमें गाने के माध्यम से उनका उत्साहवर्धन किया गया है। प्रोत्साहन का अर्थ क्या होगा? उत्साहवर्धन। प्र है उपसर्ग और उत्साह शब्द है, ठीक है, तो उसका अर्थ क्या है? उत्साहवर्धन। उन मतलब जो महिलाएँ साइकिल चलाना नहीं जानती हैं उनको उत्साह, उनका उत्साहवर्धन किया गया है, जिससे कि वे गाने को सुनकर प्रेरित हों और वे भी साइकिल चलाना सीखें। इनमें से एक गाने को की पंक्ति का भाव है, ओ बहना आ सीखें साइकिल, घूमे समय के पहिए संग। लेखक ने वहाँ जो गाना सुना उनको गाते हुए, उस गाने का भाव उन्होंने बताया है कि उस गाने का भाव ये है कि वे कहती हैं कि ओ बहना, मैंने आओ बहनों हम लोग साइकिल सीखें और समय के पहिए के संग घूमें, यानी कि जो समय में बदलाव आ रहा है, विकास के दौर में जो हम लोग चल रहे हैं, उस बदलाव को अपने जीवन में हम लाएं, यानी हम अपने जीवन को भी बदलें और जब जीवन में हम इस समय के पहिए के साथ, माने समय जिस तरह से गतिशील है, समय जैसे परिवर्तित होता रहता है, उसी समय के गतिशीलता को अपने जीवन में भी ले आएं। ठीक है, अब आगे जिन्हें साइकिल चलाने का प्रशिक्षण मिल चुका है, उनमें से बहुत बहुत बड़ी संख्या में साइकिल सीख चुकी महिलाएँ अभी नई नई साइकिल सिखाने वाली महिलाओं को भरपूर सहयोग देती हैं। आगे ये बताते हैं लेखक कि जिन्हें साइकिल चलाने का प्रशिक्षण मिल चुका है, यानी कि जो साइकिल सीख चुकी हैं, जिन्हें प्रशिक्षण मिल चुका है, यानी कि जो साइकिल चलाना सीख चुकी हैं, उनमें से बहुत बड़ी संख्या में साइकिल सीखने, सीख चुकी महिलाएँ अपनी अभी नई नई साइकिल सीखने वाली महिलाओं को भरपूर सहयोग देती हैं। यानी कि केवल सीख लेना ही नहीं, बल्कि सीखने के बाद जो प्रशिक्षण पा चुकी हैं उन महिलाओं का कार्य है कि वे जो है नई साइकिल सीखने वाली जो महिलाएँ हैं उनकी मदद करें, यानी कि उनका, उनके कार्य, उनके साइकिल सीखने में वे सहयोग देती हैं, उनको साइकिल सिखाने का कार्य करती है। खुद जो अभी अभी सीख चुकी हैं महिलाएँ, नौ नवयुवतियाँ नवयुवतियाँ माने कम उम्र की जो लड़कियाँ हैं जिन्होंने साइकिल सीख लिया है, वे नई नई साइकिल चालिका जो होती हैं, सीखने सीखने वाली जो नई महिलाएँ होती हैं, उनको वे पूरी तरह से सहयोग करती हैं। उनमें यहाँ न उनमें यहाँ न केवल सीखने सिखाने की इच्छा दिखाई देती है, बल्कि उनके बीच यह उत्साह भी दिखाई देता है कि सभी महिलाओं को साइकिल चलाना सीखना चाहिए। अब ये बताते हैं लेखक कि ये जो है केवल साइकिल सीखना सिखाना जो है ये काम एक कर्तव्य के रूप में नहीं करती हैं। केवल साइकिल सीखना और साइकिल सिखाना ये कार्य ही नहीं करती हैं, बल्कि इनका ये जो है उनके बीच ये उत्साह, उन लोगों के बीच ये उत्साह दिखता है कि ये उन्हें साइकिल चलाना चाहिए। यानी कि उनके अंदर ये उत्साह दिखता है कि वे यदि समाज में समय के साथ चलना चाहती हैं, यदि जीवन में गतिशीलता लाना चाहती हैं, तो उन्हें अवश्य साइकिल सीखना चाहिए। ये वे कहना चाहती हैं। मतलब खुद सीख लेने तक ही इनका दायरा सीमित नहीं है, बल्कि ये खुद सीखती भी हैं और अपने साथ ही अपने आसपास के जो आसपास की महिलाएँ हैं जो सीखना चाहती हैं और अगर नहीं भी सीखना चाहती हैं तो उनको प्रेरित करना, ये इनका कार्य है। तो वही यहाँ पे कह रहे हैं कि उनमें यहाँ न, उन, उनके, उनमें यहाँ न केवल सीखने सिखाने की इच्छा दिखाई देती है, बल्कि उनके बीच यह उत्साह भी दिखाई देता है कि सभी महिलाओं को साइकिल चलाना सीखना चाहिए। ठीक है, तो वे लोगों को उत्साहित करती हैं, महिलाओं को उत्साहित करती हैं कि उन्हें भी साइकिल सीखना चाहिए।
उन्नीस सौ बानवे में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के बाद अब यह ज़िला कभी भी पहले जैसा नहीं हो सकता। हैंडल पर झंडियाँ लगाए, घंटियाँ बजाते हुए साइकिल पर सवार 1500 महिलाओं ने पुडुकोट्टई में तूफान ला दिया। महिलाओं की साइकिल चलाने की इस तैयारी ने यहाँ रहने वालों को हक्का बक्का कर दिया। अब आगे ये बताते हैं कि उन्नीस सौ बानवे यानी कि जो उन्नीस सौ बानवे को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया था, उस समय इन्होंने अपने साइकिल का आंदोलन भी शुरू किया। तो ये कह रहे हैं कि साइकिल उस समय मैंने उन्नीस सौ बानवे के बाद जो वहाँ के ज़िले की जो हालत है वो अब पहले जैसी कभी नहीं हो सकती। यानी कि पहले जैसे महिलाएँ परावलंबी थी, दूसरों पर ज़्यादा सहारा दूसरों का खोजती थी और अपना काम नहीं कर पाती थी, ये सब कार्य जो है अब इस तरह का उदाहरण देखने को कभी नहीं मिल सकता। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के के बाद अब यह ज़िला कभी भी पहले जैसा नहीं दिख सकता। यानी कि पहले जैसे यहाँ पे महिलाएँ जो है आत्मनिर्भर नहीं थी और दूसरों का सहारा लेती थी और इनका बहुत समय भी नष्ट होता था, ये सब जो चीज़ें थी वो अब कभी नहीं देखने को मिलेगी। मतलब उन्नीस सौ बानवे का जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है वह इनके लिए भी विकास का दिवस बन गया। हैंडल पर झंडियाँ लगाए, घंटियाँ बजाते हुए साइकिल पर सवार। अब हम लोगों को, अब वो लेखक कहते हैं कि अब जो भी वहाँ जाएगा उनको रास्ते में साइकिल पे घंटियाँ, साइकिल पे झंडियाँ लिए महिलाएँ मिलेंगी, युवतियाँ मिलेंगी, जिनकी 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 साइकिल सुंदर सुंदर झंडियों से सजी हुई हैं। यानी साइकिल को झंडी से सजाकर और हाथ में घंटियाँ लेकर के वो जो है रास्ते से प्रदर्शन करते हुए महिलाएँ जाती हैं और जिनको इसलिए जाती हैं क्योंकि वे लोगों को प्रभावित कर सकें। जैसा नहीं हो सकता। हैंडल पर झंडियाँ लगाए, घंटियाँ बजाते हुए साइकिल पर सवार 1500 महिलाओं ने पुडुकोट्टई में तूफान ला दिया। महिलाओं की सामाजिक स्थिति की इस तैयारी ने यहाँ रहने वालों को हक्का बक्का कर दिया। अब ये बता रहे हैं कि जो औरतें प्रदर्शन कर रही थी साइकिल चलाने का, तो वे साइकिल पे घंटियाँ लगा के और झंडियाँ लगा के बजाते हुए चली जा रही थी। तो इसमें जो है इन, इस प्रदर्शन में करीब पंद्रह सौ महिलाएँ महिलाएँ महिलाओं ने भाग लिया। इस प्रदर्शन के कार्य में चौबीस पंद्रह सौ महिलाओं ने प्रदर्शन में शामिल होकर इस प्रदर्शन को और मज़बूत बनाया। महिलाओं ने पुडुकोट्टई में तूफ़ान ला दिया। इसका मतलब क्या है? तूफ़ान ला देना, यानी कि तूफ़ान से जैसे सारे सामान इधर उधर बिखर जाते हैं, कहाँ के चीज़ कहाँ पहुँच जाते हैं, तो उसी तरह से इनके भी जीवन में एक तरह से क्रांति आ गई, यानी कि इन्होंने जो आ, मतलब कि किसी के भरोसे रहने की जो आदत है उस आदत को इन्होंने छोड़ दिया, उसको त्याग दिया। अब साइकिल पर पंद्रह सौ महिलाओं ने पुडुकोट्टई में तूफान ला दिया, मतलब पूरी तरह से सब कुछ बदल दिया। पंद्रह सौ महिलाओं ने जो झंडियाँ लगा करके, साइकिल में घंटियाँ लगा के प्रदर्शन कर रही थी, उन्होंने पूरी, पूरे पुडुकोट्टई का माहौल ही बदल कर रख दिया। अब ये करें कि महिलाओं की साइकिल चलाने की झोपड़ी ने, इस तैयारी ने वहाँ रहने वालों को हक्का बक्का कर दिया। और इस प्रकार पंद्रह सौ महिलाएँ आपस में जो है तय करके साइकिल चलाने निकलती हैं। इस कार्य से वहाँ के लोग हतप्रभ हो गए, यानी कि वहाँ के लोग भी हक्का बक्का रह गए। यानी कि वे सोचे कि मतलब लोगों को ऐसा लगा कि ऐसा भी बदलाव आ सकता है, उन्होंने कभी पहले सोचा ही नहीं था। ठीक है, अब इसके बाद है, अब मतलब कि इतना बदलाव आ जाएगा कभी उन्होंने इसके पहले सोचा ही नहीं था कि पंद्रह सौ महिलाएँ रास्ते में प्रदर्शन करते हुए चली जा रही हैं और उनकी साइकिल में झंडियाँ लगी हुई हैं, घंटियाँ, मतलब लोगों को उन्होंने अपने इस कार्य से प्रभावित भी किया। इस सारे मामले पर पुरुषों की क्या राय थी? इसके पक्ष में आर साइकिल्स के मालिक को तो रहा, रहना ही था। कह रहे हैं कि यहाँ के जो लोग थे, यहाँ के जो पुरुष वर्ग थे, इन सारे मामले के प्रति उनकी क्या राय थी, यानी कि वे इस विषय पे क्या सोचते थे। तो यहाँ लेखक कह रहे हैं कि इसके पक्ष में सारे लोग तो विरोधी थे, परंतु आर साइकिल्स का मालिक जो था वो इनके पक्ष में था और उसको रहना ही था, क्योंकि इन महिलाओं के साइकिल चलाने से उसे फ़ायदा हो रहा था, आर्थिक फ़ायदा, जिससे कि वह साइकिल मतलब उसके अकेले वह साइकिल का डीलर था और उसने लेडीज़ साइकिल की बिक्री, उसके लेडीज़ साइकिल की बिक्री भी काफ़ी बढ़ गई थी। तो इसीलिए वह उन लोगों के पक्ष में था, महिलाओं के, बाकी पुरुष उनके पक्ष में नहीं थे। आज बस इतना ही, शेष अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।